रात के सन्नाटे के बीच हम एक कार को देखते हैं। इस कार में जो लड़का बैठा है उसका नाम है एंट। उसके मम डैड उसे वेकेशन पर ले जा रहे हैं। एंट अंदर से बिल्कुल घबराया हुआ है, पता नहीं क्या बात थी। खैर जो भी हो, वो अपने डेस्टिनी पर पहुंच चुके थे। शहर से कोसों दूर ये एक ऐसी मनमोहक जगह थी जहां पर काफी सारे लोग अपनी वेकेशन एंजॉय करने आते थे। ये है बेन डाल्टन, साथ में उनकी पत्नी लुईज और उनकी बेटी एग्नेस भी है। बेन स्विमिंग पूल के पास बैठे अपनी बुक पढ़ रहे हैं। तभी एंट के डैड पैट्रिक उनके पास आए। दरअसल उन्हें वो बड़ी सन लाउंजर चाहिए थी। इसी बहाने उनके बीच थोड़ी बहुत जान पहचान भी हो गई। पैट्रिक के हाव भाव से लग रहा था कि वो बड़ी खुराफाती है। असल में वेकेशन का असली मजा तो वही लोग उठा रहे थे। पैट्रिक ने यहाँ की गलियों में घूमने के लिए एक स्कूटर भी रेंट पर ले लिया था। स्कूटर देख एग्नेस जिद पर अड़ गई कि उसे भी स्कूटर पर बैठकर घूमना है। लुईस डर रही थी कि हेलमेट वगैरह नहीं है, कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए। पैट्रिक गाड़ी वगैरह स्लो चलाता है, उसे कुछ नहीं होगा। ये बात पैट्रिक की वाइफ सियारा ने बताई। इतने में वे घूमकर लौट भी आए। बातों ही बातों में साथ में लंच का प्रोग्राम भी बन गया। एंट इतना गुमसुम क्यों रहता है, जिस पर पैट्रिक ने बताया कि उसे कॉन्जेनिटल अग्लोशिया है, जिसमें जन्मजात बच्चे बिना जीभ के पैदा होते हैं, इसीलिए वो बोल नहीं पाते। बदकिस्मती से उनके एंट को भी कॉन्जेनिटल अग्लोशिया है। वैसे आप दोनों क्या करते हैं? बेन की कंपनी कैलिफोर्निया से लंदन शिफ्ट होने वाली थी, इसलिए वो भी सेटल होने के लिए परिवार लेकर लंदन चला आया। पर ऐन वक्त पर कंपनी ने उसे कुछ पैसे देकर निकाल दिया। मतलब फिलहाल तो वो लंदन में घर और नौकरी दोनों को लेकर परेशान है। वही पैट्रिक की बात करें तो वो अपनी अच्छी खासी डॉक्टरी की जॉब छोड़कर अब चैरिटेबल इंस्टीट्यूट के लिए काम करता है। पैसे वैसे में क्या रखा है, गरीब लोगों की मदद करके उसे काफी खुशी मिलती है। इसी तरह इनकी दोस्ती बढ़ती चली गई। वापस लौटने से पहले पैट्रिक ने बेन के परिवार को अपने घर इनवाइट भी किया। अगले दिन बेन अपनी फैमिली को लेकर वापस लंदन लौट आया। किराए का रूम लिए और वहीं पर रहने लगे। बेन ने नौकरी के लिए एक जगह इंटरव्यू भी दिया, लेकिन बात नहीं बनी। ऊपर से एग्नेस अलग ही परेशान करती थी। कहने को तो वो 11 साल की हो चली थी, मगर उसका बचपना गया नहीं था। मतलब उसके पास एक बनी था जिसे वो छोड़ने को तैयार ही नहीं थी। ये दोनों मियां बीवी उसे सिखा सिखा कर थक चुके थे। एक रात इन्हें पैट्रिक का पोस्ट कार्ड मिला, जिसमें उसने इटली में साथ बिताए वेकेशन का जिक्र किया था और ये भी कि एंट एग्नेस को काफी मिस कर रहा है। आगे उसने इनको अपने घर पर इनवाइट भी किया था। बेन नौकरी ढूंढ ढूंढ कर परेशान तो हो ही चुका था, इसीलिए डिसाइड किया कि वे वहां घूम आते हैं, इस झमेले से ब्रेक भी मिल जाएगा। अगली सुबह कार लेकर ट्रिप पर निकल पड़े। सफर करते करते पूरा दिन फिर शाम हो चला। ये ऐसे बिहाड़ इलाके में आ चुके थे जहां पर फोन में नेटवर्क नहीं था। कहीं देर रात को जाकर वो पैट्रिक के घर पहुंचे। उनका घर पुराना तो था मगर काफी विशाल था। मेल मिलाप किए, एक दूसरे का हाल चाल लिए, फिर शियारा उन्हें उनका कमरा दिखाने ले गई। पोस्ट कार्ड में जिक्र किए थे कि एंट मैग्नस को याद करते रहता है, पर उसे सामने देख तो उस पर कुछ फर्क ही नहीं पड़ा। बड़ी अजीब किस्म का लड़का था। सियरा ने एग्नेस का बेड दिखाया कि वो एंट के रूम में सोएगी, जमीन पर सोना है। ये बात लुईस को ठीक नहीं लगी, पर यहाँ वो मेहमान थे इसलिए कुछ बोल भी नहीं पाए। डिनर वगैरह करके बेन कचरा फेंकने बाहर गया। अचानक अपने पीछे एंट को देख डर गया। दरअसल एंट उसे अपना मुंह खोलकर कुछ दिखाना चाहता है, कुछ बताने की कोशिश कर रहा है। इतने में पैट्रिक आ पहुंचा, इसीलिए वो क्या बताने की कोशिश कर रहा था बेन समझ नहीं पाया। बच्चों को सुलाकर ये महफिल जमा लिए। इस बात की भी जिक्र हुई कि इनके घर के आस पड़ोस में और किसी का घर क्यों नहीं है। पैट्रिक ने बताया कि यहाँ से कुछ ही दूरी पर एक गांव है। वे सभी मिलकर एक दूसरे का अच्छा ख्याल रखते हैं, मतलब कि अगर यहाँ कोई इमरजेंसी भी हुई तो दिक्कत की कोई बात नहीं। इधर एग्नेस सो चुकी थी, तभी एंट उसे जगाकर अपने शरीर पर लगे जख्म दिखाने लगा। इससे पहले कि वो कुछ समझा पाता, उसकी मम आ पहुंची। आखिर उसके साथ हुआ क्या है? जो भी हो, यहाँ से लुईस जब सोने पहुंची तो इतने गंदे बेड को देख भिनभिना उठी। इनकी खातिरदारी में अपने पालतू हंस को मारना, ये जानते हुए भी कि लुईस नॉन वेज नहीं खाती, उसे नॉन वेज खिलाना। पैट्रिक और एंट के अजीबोगरीब व्यवहार के पीछे आखिर क्या राज था? लुईस इस गंदगी से भरे बेड पर एक रात भी नहीं गुजारना चाहती थी। अगली सुबह डिसाइड किए कि लुईस के गर्दन दुखने का बहाना बनाकर यहां से कट लेंगे। इतने में शियारा दावत लेकर चली आई। असल में पैट्रिक के दोस्त माइस ने उन्हें अपने घर दावत पर बुलाया था, जिसे ये मना नहीं कर पाए। सज धज के निकलते टाइम पैट्रिक ने बताया कि सिर्फ वो चारों जा रहे हैं, बच्चे यही मास्टर मुहजिद के साथ रहेंगे। एग्नेस को किसी अनजान आदमी के साथ छोड़ना लुईस को सही नहीं लग रहा था। पैट्रिक ने भरोसा दिलाया कि मुहजिद उनका खास है, वो मास्टर है, बच्चों को संभालना जानता है। इसके बाद ये दंदनाते हुए माइक के घर की तरफ निकल पड़े। जिस रफ्तार से पैट्रिक गाड़ी भगाना शुरू किया, उससे वो डॉक्टर कम सन की ज्यादा लग रहा था। राम भरोसे चलकर आखिरकार ये माइक के घर पहुंच गए। माइक ने इनकी खातिरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी। दूसरी तरफ एंट मुहजिद की नजरों से बचकर एग्नेस को कुछ दिखाने ले गया। उसके डैड के डेस्क में अनगिनत घड़ियां थीं, जिनमें से एक को दिखाकर वो कुछ बताने की कोशिश किया, मगर एग्नेस कुछ समझ ही नहीं पाई। तब तक मुहजिद वापस आ गया। उधर खाना खिलाने के बाद माइक अच्छा खासा बिल पकड़ा दिया। वो बिल पैट्रिक बेन के मत्थे मढ़कर कार निकालने चल पड़ा। मतलब शौक से आए थे दावत उड़ाने, उल्टा इन्हीं की जेब कट गई। इनका पाला गजब के नमूनों से पड़ा था। इतना ही नहीं, घर वापस लौटने के बाद दोनों अपने कमरे में क्या कर रहे हैं, पैट्रिक ताका झांकी भी कर रहा था। हालांकि इन्हें इस बात की भनक नहीं लगी। लुईज इस गंदे से बेड पर ना कल सो पाई थी और ना ही आज उसे नींद आ रही है। ऐसे ही वो एग्नेस की खोज खबर लेने उसके रूम में चली गई, मगर एग्नेस और एंट दोनों वहां नहीं थे। भाई साहब घबराहट के मारे वो तुरंत टिक के रूम में गई तो वहां का नजारा देख दंग रह गई। चुपके से एग्नेस को गोद में उठाई और ये रातों रात सामान पैक करके सुबह होते ही यहां से रफू चक्कर हो लिए। एग्नेस परेशान हो उठी कि उसका बड़ी तो वहीं पर छूट गया। गाड़ी रोककर पूरा सामान छान मारे मगर वो नहीं मिला। उसके डैड लाख समझाएं कि दूसरा खरीद देंगे। एग्नेस की सांस ऊपर नीचे होने लगी। उसे लगने लगा था कि वो उसके बड़ी को चोट पहुंचाएंगे। उसके परेशान करने के चलते ये ट्रक से भिड़ने से बाल बाल बचे। कहीं एग्नेस की सांस की बीमारी उभर न जाए, इसीलिए मजबूरी में इन्हें बड़ी को लेने वापस लौटना ही पड़ा। तब तक वे जग चुके थे। आखिर तुम लोग बिन बताए ही क्यों चले गए थे? पैट्रिक ने ये बात उनसे पूछा। तो बात ऐसी है कि उनकी बेटी रात को उनके बेड पर क्यों सो रही थी, उन्हें ये बात पसंद नहीं आई, इसलिए वो जा रहे हैं। दरअसल एग्नेस को एंट के कमरे में घबराहट होने लगी थी। वो एक सुर से लुईस को आवाज लगाए जा रही थी। उसकी सांस ऊपर नीचे होने लगी थी, इसलिए सियारा उसे समझा बुझाकर अपने पास ले आई। पैट्रिक को तो ये बात पता भी नहीं थी। ये सब जानने के बाद लुईस और बेन उनसे माफी मांगे। यहाँ लुईस को ध्यान देना चाहिए था कि अगर एग्नेस रो रही थी, उसे पुकार रही थी, तो लुईस को उसकी आवाज सुनाई क्यों नहीं दी। रात को वो भी तो जगी हुई थी। खैर, उसकी ये लापरवाही उन्हें बहुत खटकने वाली है। उनके वापस लौटने से एंट बहुत खुश था। उन्हें अपने पोल्ट्री फार्म की मुर्गियों को दिखाना चाहता था। इनका भी मूड चेंज हो गया। जाने से पहले ये नाश्ता वगैरह का इंतजाम करने लगे। तभी सब्जी काटते वक्त लुईस की उंगली कट गई। बेन ने पैट्रिक से उसकी उंगली देखने के लिए कहा तो वो बोल पड़ा कि मैं डॉक्टर नहीं हूं, पर तुमने तो बताया था कि तुम डॉक्टर हो। दरअसल जब भी वो नए लोगों के सामने नर्वस फील करता है तो अवध ओझा मास्टर की तरह फेंकना शुरू कर देता है। डॉक्टर नहीं हो तो करते क्या हो, घर का खर्च वगैरह मैनेज कैसे करते हो? ये बात बेन ने पूछा। थोड़ा बहुत गाजा बेच लेता हूँ। ये जान तो दोनों मियाँ बीवी हक्के बक्के रह गए। असल में पैट्रिक डॉक्टर ही है। वो दोनों मिलकर उनकी टांग खींच रहे थे। नाश्ता ड्रिंक वगैरह करने के बाद एंट और एग्नेस डांस शुरू किए, पर एंट हर बार बीट से बाहर जा रहा था, जिस पर पैट्रिक भड़क उठा, यहां तक कि उसे ग्लास चलाकर दे मारा। लुईस तुरंत डांटने लगी कि बच्चों को समझाने का ये कौन सा तरीका है।
अब तुम मुझे सिखाओगी?
बचपन में मेरा बाप मार मार के पीठ सुजा देता था। मुझे अच्छे से पता है कि बच्चों के साथ क्या करना है और क्या नहीं। उसका माथा इतना गर्म हो चुका था कि सियारा को उसे पुचकार कर शांत कराना पड़ा। दरअसल बचपन के दुर्व्यवहार का उसके दिमाग पर बहुत गहरा असर पड़ा था। वो नॉर्मल लोगों की तरह बिल्कुल नहीं था। उसके जाने के बाद लुईस यहाँ से तुरंत जाने का मन बना चुकी थी। उन्हें खराब लगेगा, इसलिए हम कॉफी वगैरह पीकर उनसे अलविदा लेकर निकलेंगे। ये मशवरा उनके बीच फाइनल हुआ। इधर एंट अलग ही जद्दोजहद में लगा था। वो दबे पाव पैट्रिक के पास गया और चुपके से पैट्रिक के बेल्ट से चाबी का छल्ला निकाल लाया। बाहर उसकी मां थी, इसलिए एग्नेस के साथ खेलते खेलते वो बॉल को फर्म के अंदर जानबूझकर फेंक दिया। फिर बॉल लाने के बहाने एग्नेस को लेकर अंदर गया। चाबी से दरवाजा खोला, जिसके अंदर एक अंडरग्राउंड रूम बना था। अंदर दर्जनों जोड़े चप्पल, सूटकेस, मोबाइल वगैरह देख तो कलेजा ही दहल उठा। वही एग्नेस अभी 11 साल की थी। उसे समझ नहीं आया कि ये सब सामान यहाँ क्यों रखे हैं। तब एंट ने उसे एक एल्बम दिखाया। फोटो पर उंगली रखकर बताया कि ये उसके असली पेरेंट्स है। ये घड़ी उसके डैड की है, जिसे वो पहले भी दिखा चुका है। पहले वो बोल सकता था, फोटो में उसकी जीभ भी दिख रही है, पर पैट्रिक ने उसका जीभ काट लिया।
उसके मम डैड को भी मार डालें। यही नहीं, पैट्रिक और सियरा का काम ही यही है। वो नए लोगों से दोस्ती कर उनको अपने घर इनवाइट करते हैं, फिर उनको खत्म कर उनमें से एक बच्चे को जीभ काट कर रख लेते हैं ताकि बच्चे की हेल्प से अगले शिकार को फंसाने में आसानी हो। फिर किसी नए फैमिली को बुद्धू बनाकर इनवाइट करते हैं, फिर उस नई फैमिली के साथ साथ पिछले बच्चे जिसे जीभ कटाकर रखे थे उसको नई फैमिली के साथ खत्म कर देते हैं और उस नई फैमिली का बच्चा रख लेते हैं। मतलब कि इस बार वो लुईज और बेन को मारकर उसकी बेटी को रख लेंगे, साथ ही साथ एंट को भी बाकी लड़कों की तरह खत्म कर देंगे। यानी कि उनके इस क्राइम करने का पैटर्न बरसों से चलते आ रहा है। उनके कारनामे से पूरा एल्बम भरा पड़ा था। एंट बहुत चालाक बच्चा था, इसलिए वो इतना सब कुछ पता लगा पाया था। यही नहीं, उसने सबूत के लिए एग्नेस को फोटो खींचने के लिए भी कहा। उसने पिछले दिनों एग्नेस को लिखकर भी दिया था कि वो यहाँ सेफ नहीं है, उसे मदद चाहिए। पर स्पेलिंग मिस्टेक तथा खराब हैंडराइटिंग के चलते एग्नेस कुछ समझ ही नहीं पाई थी। पकड़े जाने के डर से उसे चीट चबाकर निगलना पड़ गया था। इससे पहले कि पैट्रिक जाग जाए उसे चाबी को वापस रखना होगा। तब तक एग्नेस ये बात पेरेंट्स को बताने के लिए खेलने के बहाने बुलाई, पर वो कॉफी पीने में व्यस्त थे। उधर पैट्रिक जग चुका था। और पिल्ले क्या करने आया है यहाँ? एंट ने बिना हिचकिचाए इशारे से बताया कि बाहर उसे कॉफी पीने के लिए बुला रहे हैं। चल पीठ पर आजा, उन्हें दिखाना भी है कि हम दोनों में कितना प्यार है। इसी बहाने एंट चाबी का छल्ला उसके पैंट में लगा दिया। इधर जब बात नहीं बनी तो एग्नेस एक कांटे से पैर को जख्मी कर मम डैड के पास गई। उन्हें लगा कि उसके पीरियड शुरू हो गए। लुईज उसे एकांत में समझाने ले गई कि ये नॉर्मल बात है, पर बात तो कुछ और ही थी। उसने वो फोटोज उन्हें दिखाए। लुईज का पूरा दिमाग ही झन्ना उठा। एग्नेस जिद करने लगी कि वो एंट को भी अपने साथ लेकर चलेंगे। दूसरी तरफ पैट्रिक को पता चल चुका था कि बेसमेंट में कोई तो गया था। लुईज एग्नेस के चोट के बहाने से बेन को अंदर बुला लाई। सब कुछ जानने समझने के बाद लुईज ने डिसाइड किया कि वो एग्नेस के पीरियड का बहाना बनाकर यहां से भाग निकलेंगे। तुरंत जाकर ये बात उनको बताएं। पैट्रिक की फैमिली उन्हें दरवाजे तक छोड़ने गई, लेकिन ये क्या, कार तो पंचर है। आपस में खुसफुसाए कि कुछ दूर ऐसे ही चला लेंगे, पर पैट्रिक ने टोक ही दिया। वैसे इसे ठीक करने के लिए पैट्रिक के पास टूल्स वगैरह थे, जिसे लेने दोनों अंदर गए। बेन अंदर ही अंदर सहमा हुआ था, कहीं पैट्रिक एकाएक उस पर हमला न कर दे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। पैट्रिक ने इनकी गाड़ी भी दुरुस्त कर दी। निकलते वक्त एग्नेस ने देखा कि उसके बड़ी को किसी ने छप्पर पर फेंक दिया है। ये काम एंट का ही होगा। पैट्रिक ने ये बात उनको बताई। कोई ना उसके पास सीढ़ी है, बेन उससे लंबा है, इसलिए सीढ़ी चढ़कर उतार लेगा। भाई साहब, सीढ़ी चढ़ने में उसकी हालत टाइट हो गई। वो मान चुका था कि पैट्रिक उसे सीढ़ी से गिराने वाला है, फिर भी चढ़ा और बड़ी को उतार लाया। इसके बाद वे अलविदा बोल गाड़ी घुमाकर निकलने ही वाले थे, तभी पैट्रिक ने एंट को तालाब में फेंक दिया। ये लोग इतना निर्दयी तो थे नहीं कि उसे डूबते हुए देख भाग निकलते। लुईज स्टीयरिंग संभाली और बेन एंट को बचाने फौरन तालाब में कूद पड़ा। इतने देर में पैट्रिक रिमोट कंट्रोल से मेन गेट को बंद कर दिया। बेन किसी तरह एंट को डूबने से बचा तो लिया, पर उसकी बीवी और बेटी पैट्रिक के गन पॉइंट पर थे। अंदर ले जाकर पहले इनके बैंक बैलेंस चेक करवाए, जिसमें $252,000 थे। पैट्रिक ने डिमांड किया कि इस बैंक अकाउंट में 2.5 लाख ट्रांसफर करो, जिसके बाद हम तुम लोगों को छोड़ देंगे। और हाँ, माइक ने इनके कार का खरीदार ढूंढ लिया है, इसलिए कार ले जाना तो भूल ही जाए। लुईस ने तुरंत पैसे ट्रांसफर कर दिए, मगर कुछ ना हो सका। पैट्रिक उनको जिंदा छोड़ने वाला नहीं था। उसने एग्नेस की जीभ काटने के लिए सिरिंज में एनेस्थीसिया भरा, वो भी ये जानवरों को दिया जाने वाला एनेस्थीसिया था। लुईस अपने जेब में चक्कू छिपा रखी थी, उसी से पैट्रिक के चेहरे को काट डाली। सियारा से बंदूक भी छीन ली। ताबड़तोड़ ये सभी अपने अपने हाथ खोले। एंट ने पैट्रिक से चाबी लिया। सियारा गिड़गिड़ाने लगी कि वो उसे भी अपने साथ ले चले। असल में वो भी यहाँ 17 साल से पैट्रिक के कैद में है। उस वक्त वो एग्नेस के ही उम्र की थी, मगर इस बार लुईस उनके झांसे में नहीं पड़ी। उन दोनों को अंदर लॉक कर ये कार लिए और निकल पड़े। इतने में सामने से माइक आ पहुंचा। इन्हें भागते देख वो इन पर गोलियां चलाने लगा। उससे बचने के लिए इन्हें वापस घर में ही आकर छिपना पड़ा। खिड़कियां, दरवाजे वगैरह सब बंद कर दिए गए। दरवाजे पर आलमारी घसीट लिए। उधर दरवाजा पीटने की आवाज सुन माइस ताला तोड़कर उनको आजाद कर चुका था। वे सभी उसी के घर में छिपे हैं बताया उसने, और ये भी कि इस बार उसे हिस्से में से पिछली बार से ज्यादा पैसे चाहिए। उन्हें ठिकाने लगाने के लिए सबसे पहले ये टेलीफोन का कनेक्शन तथा लाइट कट कर दिए। दहशत के मारे उन सब की हालत खराब थी, फिर भी बच्चों के खातिर उन्हें लड़ना तो होगा ही। वे एंट और एग्नेस को आलमारी में छिपा दिए। तो वही पैट्रिक और उसके साथियों को शिकार करना पसंद था। इस पल को और रंगीन बनाने के लिए पैट्रिक ने फुल वॉल्यूम पर गाना चलाया, जिसके बाद तीनों शिकारी तीन तरफ से घर के अंदर दाखिल हुए। अंदर बिल्कुल सन्नाटा पसरा हुआ था। इस सन्नाटे के बीच एक आलमारी से सांस लेने की आवाज क्लियर सुनाई दे रही थी। पैट्रिक ने आलमारी खोला तो सन्न रह गया। इतने में लुईज अपना काम कर गई। दर्द के मारे पैट्रिक बिलबिला उठा। मौका देख बेन भी माइक पर हथौड़ा लेकर झपटा, पर कुछ खास कर नहीं पाया। माइस हथौड़ा छीन उसे खत्म करने ही वाला था, तभी पीछे से लुईज उसके सर में हथौड़ा दे मारी, जिससे उसकी वहीं पर मौत हो गई। उधर पैट्रिक के एक आंख से दिखना बंद हो चुका था। जलन के मारे उसकी हालत खराब थी, इसलिए उसने सियारा को उन्हें खत्म करने के लिए भेजा। सियारा उनके पीछे गई तो देखी कि वो लोग छत से भागने की कोशिश में लगे हैं। जैसे ही उसने बंदूक ताना, लुईज ने ऐसा मारा कि उसके एक रेपटे में सरक कर नीचे गिर पड़ी। लगे हाथ उसका भी काम तमाम हो गया। किसी तरह सीढ़ी लगाकर ये नीचे उतरे। तब तक सियारा की चीख सुन पैट्रिक भी आ चुका था। एग्नेस उसके गन पॉइंट पर थी। सियारा को इस तरह देख वो रो पड़ा। एक वही तो थी जो उसका ख्याल रखती थी। कोई ना अब ये काम लुईज की बेटी करेगी। इससे पहले कि वो उनको गोली मारता, एग्नेस ने उसे एनेस्थीसिया का सिरिंज लगा दिया। अगले ही पल वो बेहोश होने लगा। बाकी का काम एंट ने पूरा किया, जिसके बाद ये इस जंजाल से बचकर निकल पाए।